Hello friends, welcome back to my YouTube channel AR EDUCATIONAL HUB। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं NEET 2021 के रजिस्ट्रेशन डेट और एग्ज़ाम के बारे में। तो वैसे तो आप सभी को मैंने पिछले वीडियो में एक अपडेट दिया था कि जो NEET 2021 का जो एग्ज़ाम है उसको पोस्टपोन किया जा सकता है ड्यू टू कोरोना वायरस। जी हाँ फ्रेंड्स, एनटीए ने नीट एग्ज़ाम का जो अपडेट दिया था वो है फर्स्ट अगस्त को कंडक्ट होने वाली थी, लेकिन अभी ज़्यादा टाइम बाकी नहीं है एग्ज़ाम के एग्ज़ाम को लेके, लेकिन अभी तक एनटीए ने कोई भी ऑफिशियल अपडेट रजिस्ट्रेशन को लेके अपडेट नहीं दिया है, जिसकी वजह से कई सारे स्टूडेंट्स परेशान हैं कि अभी तक कोई भी रजिस्ट्रेशन या फिर application form का अपडेट नहीं आया है। तो ज़्यादा चांसेस रिपोर्ट्स के मुताबिक ये बोला जा रहा है कि जो NEET 2021 का जो एग्ज़ाम है वो उसको पोस्टपोन करके डिले करके वो उसको सितंबर ही सितंबर तक उसको कंडक्ट किया जा सकता है। लेकिन यहाँ पे रिपोर्ट्स के मुताबिक ये भी बोला जा रहा है कि जिस तरह से कोरोना का सिचुएशन है, अभी third wave का ज़्यादा चांसेस बोला जा रहा है। अगर third wave, third wave का ज़्यादा चांसेस बोला जा रहा है, जिसके वजह से जो, जो एग्ज़ाम है NEET 2021 का उसको अक्टूबर में भी डिले किया जा सकता है, क्योंकि नीट का एग्ज़ाम में ज़्यादा टाइम नहीं है और अभी तक registration फॉर्म फिलअप नहीं हुआ है और जिस तरह से सेंटर्स को बा-, सेंटर्स को बढ़ाने का भी बात किया गया है वो भी अभी तक क्लियर नहीं हुआ है। तो जैसा कि रिपोर्ट्स के मुताबिक ये भी बोला जा रहा है कि जो third wave का जो ज़्यादा चांसेस है, क्योंकि रिपोर्ट्स के मुताबिक ये बोला गया है कि डब्ल्यू एच ओ का जो रिपोर्ट है वो कहता है कि अगर इंडिया में 70% लोग वैक्सीनेट हो जाते हैं तो third wave का ज़्यादा चांसेस नहीं है। लेकिन तब भी अभी तक कोई भी हर जगह स्लॉट अवेलेबल नहीं है, जिसकी वजह से कई लोग अभी तक वैक्सीनेशन नहीं लिए हैं, तो जिसकी वजह से थोड़ा चांसेस है कि third wave आ सकता है। तो ऐसे में NEET 2021 का जो एग्ज़ाम है उसको डिले किया जा सकता है, जिसके वजह से एनटीए ने जिसके वजह से एनटीए ने अभी तक कोई भी अपडेट ऑफिशियल नहीं दिया है रजिस्ट्रेशन डेट का या फिर application form का। तो चलिए देखते हैं आज का रिपोर्ट, अ, NEET 2021 के बारे में कुछ ऑफिशियल अपडेट है उसको हम लोग देखते हैं। NEET 2021 registration delays, third wave fears and status of vaccination experts raise concerns. आपको मैंने जस्ट अभी बताया है कि जो third wave का जो चांसेस है उसको देखते हुए भी एनटीए ने NEET 2021 का जो रजिस्ट्रेशन है उसको अभी तक अपडेशन नहीं दिया हुआ है, क्योंकि third wave का चांसेस ये दिखता है, क्योंकि अभी तक कोई भी, अ, 70% लोग जब तक वैक्सीनेट नहीं हो जाते इंडिया में तब तक पॉसिबल, पॉसिबिलिटी थोड़ा कम है third wave का। NEET 2021 registration and exam date have not been announced by NTA as yet. Confusion and delay over the medical entrance examination has left parents, students and experts worried about.
कुछ हाइलाइट्स है NEET 2021 को लेके। NEET 2021 का जो रजिस्ट्रेशन है वो अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ है, जिसकी वजह से कई सारे स्टूडेंट्स पेरेंट्स काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब है, क्योंकि अभी तक नीट एग्ज़ाम को लेके कोई भी ऑफिशियल अपडेट एनटीए जारी नहीं कर रहा है, जिसकी वजह से स्टूडेंट्स और पेरेंट्स काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूज्ड हैं। Experts have raised concern over possible third wave, suggestion suggesting that time to conduct the exam may be he right now. और एक्सपर्ट और डब्ल्यू एच ओ के मुताबिक third wave का चांसेस का जो पॉसिबल है थोड़ा ओवर होने को दिखता है, जिसकी वजह से सजेस्ट किया गया है कि जो भी अभी एग्ज़ाम है जैसे नीट और जेई का उसको डिले किया जाना चाहिए, क्योंकि अभी तक third wave का जो चांसेस है चांसेस है क्योंकि जब तक सेवेंटी परसेंट लोग इंडिया में वैक्सीनेट वैक्सीनेट नहीं हो जाते हैं तब तक third wave का ज़्यादा चांसेस दिखता है। Medical professionals are asking for vaccination on priority of all students who would be appear for the NEET 20। और मेडिकल प्रोफेशनल यानी एन टी ए, एन टी ए ने भी ये भी बोला, अपडेशन दिया है कि जब तक जो भी नीट में अपीयर होने वाले जो भी स्टूडेंट्स उनको वैक्सीनेट होना ज़रूरी है, क्योंकि NEET 2021 का एग्ज़ाम में ऑफिशियली उनको बोला भी गया है, अपडेशन भी मिला है कि जितने भी स्टूडेंट्स जो NEET 2021 exam के लिए अपीयर होने वाले हैं सभी को वैक्सीनेट होना अनिवार्य है। National Eligibility Cum Entrance Test NEET is one of the largest examination conducted in country. तो NEET 2021 registration delays, students need clarity. तो NEET 2021 का जो रजिस्ट्रेशन है उसको काफ़ी ज़्यादा डिले किया जा रहा है और जिस तरह से एनटीए ने फर्स्ट अगस्त को कंडक्ट करने का अपडेट दिया था, लेकिन अभी एग्ज़ाम को लेके काफ़ी कम टाइम काफ़ी कम टाइम बचे हैं और अभी तक कोई भी registration date को लेके अपडेट नहीं आया है, जिसकी वजह से कई सारे स्टूडेंट्स भी टेंशन में हैं। तो अभी तक कोई भी इंफॉर्मेशन अभी कंफर्म नहीं है, कंफर्म नहीं है registration date को लेके, लेकिन ऑफिशियली ये रिपोर्ट्स के मुताबिक ये भी बोला जा रहा है कि जो एग्ज़ाम है फर्स्ट अगस्त को कंडक्ट होने वाली है वो पोस्टपोन हो जाएगी, यानी उसको डिले किया जाएगा, क्योंकि अभी जिस तरह से वेरिएशन कोविड को लेकर बढ़ा हुआ है, अभी third wave का ज़्यादा चांसेस है, क्योंकि डब्ल्यू एच ओ के मुताबिक जब तक सेवेंटी परसेंट लोग वैक्सीनेट नहीं हो जाते तब तक third wave का चांसेस थोड़ा हर दिखता है। तो ऐसे में जितने भी एग्ज़ाम है उसको डिले किया जा रहा है, चाहे वो जेईई मेंस एग्ज़ाम हो या फिर नीट एग्ज़ाम हो, ठीक है। Delay clarity on the when, where and how of conducting the examination is increasing the frustration in many students. जिस तरह से बार बार एग्ज़ाम को डिले किया जा रहा है उसकी वजह से कई सारे स्टूडेंट्स का फ्रस्ट्रेशन भी बढ़ रहा है, क्योंकि बार बार एक ही चीज़ को पढ़ना उतना नहीं हो पा रहा है और जिस तरह से डिले किया जा रहा है, जिस तरह भी सिचुएशन क्रिएट हो रहा है, जिसकी वजह से कई सारे स्टूडेंट्स और पेरेंट्स को काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो रहा है। I have been preparing for the examination for over the three years and I have no idea when it would be conducted an exam date, even if of October would give us some goal, says me, says Meeta, a student and NEET aspirant. इसमें से मीता एक नीट एस्पिरेंट है, उन्होंने ट्वीट किया था, शेयर किया था नीट उनका जो NEET 2021 को लेके जो प्रिपरेशन है उन्होंने कुछ शेयर किया। उन्होंने कहा है कि कि वो तीन साल से प्रिपरेशन करे थ्री थ्री ईयर से, लेकिन अभी तक जो NEET 2021 का जो एग्ज़ाम को लेके जिस तरह से कंडक्शन को लेके बोला जा रहा है वो अभी तक कोई भी कंफर्मेशन नहीं हो रहा। इवन अगर एग्ज़ाम डेट अगर अगर फर्स्ट अगस्त को बोला गया है, लेकिन इवन उसको अगर अक्टूबर तक भी अगर डिले किया जाता है तो वो थोड़ा काफ़ी दिक्कत हो सकता है। तो इसी तरह कई सारे नीट एस्पिरेंट है, नीट स्टूडेंट है जो ट्विटर पे बार बार ट्वीट किए जा रहे हैं कि जिस तरह से अभी सिचुएशन है कोविड का और जिस तरह से एग्ज़ाम और registration date को बार बार डिले किया जा रहा है, कोई भी कंफर्मेशन डेट अभी तक नहीं आया है। अगर पोस्टपोन हो रहा है फिर डिले किया जा रहा है एग्ज़ाम को तो भी ऑफिशियल अपडेट दे देना चाहिए, लेकिन अभी तक एनटीए ने कोई भी ऑफिशियल अपडेट नहीं दिया है कि जो एग्ज़ाम है वो फर्स्ट अगस्त को कंडक्ट होगा या नहीं होगा। लेकिन रिपोर्ट्स के मुताबिक जिस तरह से कोविड सिचुएशन अभी बना हुआ है third wave को लेके, उस उसको देखते हुए ये उसको देखते हुए एनटीए एनटीए के मुताबिक जो एग्ज़ाम है वो सितंबर में कंडक्ट हो सकता है, क्योंकि जिस तरह से अभी सिचुएशन बना हुआ है कोरोना को लेके third wave का, उसको देखते हुए अभी एग्ज़ाम को डिले किया जा सकता है। इसीलिए एनटीए ने अभी तक कोई भी ऑफिशियल अपडेट नहीं दिया हुआ है registration को डेट registration date को लेके। Similar concern have been raised by parents who are now getting anxious regarding their child's future, child's future and even mental health. These are uncertain time and we need to find a solution for our children. These are the, the future doctors of of the country. They are sitting at home and studying without any confirmation of when the exam would be or what would be the uh, measures in place. It is highly irresponsible of India to keep students waiting like this, says Mr. Deshmukh, whose son is preparing for the exam. उसी तरह कई ऐसे पेरेंट्स भी हैं जो ट्वीट किए जा रहे हैं कि जितने भी पेरेंट्स के जितने भी स्टूडेंट्स प्रिपेयर कर रहे हैं NEET 2021 को लेके, काफ़ी सारे पेरेंट्स ट्वीट कर रहे हैं कि जिस तरह से स्टूडेंट्स एग्ज़ाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं और जिस तरह से अभी कोविड का सिचुएशन बना हुआ है, उससे दिखता है कि जो स्टूडेंट्स उनका मेंटली हेल्थ और मेंटली हेल्थ काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब हो चुका है, क्योंकि प्रिपरेशन तो कर रहे हैं लेकिन अभी तक कोई भी ऑफिशियल अपडेट नहीं आया है एग्ज़ाम को लेके, क्योंकि जब तक क्योंकि जब तक कंफर्मेशन स्टूडेंट को नहीं मिलेगा मिलेगा कि एग्ज़ाम कब होने वाला है, अगर डिले भी हो रहा है तो डिले कब तक हो रहा है, क्योंकि एनटीए इरिस्पॉन्सिबल, क्योंकि ये कई सारे लोग बोल भी रहे हैं कि एनटीए काफ़ी ज़्यादा इरिस्पॉन्सिबल है, क्योंकि स्टूडेंट्स लोग जिस तरह से प्रिपरेशन कर रहे हैं काफ़ी ज़्यादा मेंटली डिस्टर्ब हो चुके हैं, क्योंकि एग्ज़ाम बार बार डिले किया जा रहा है।
जिसके वजह से काफ़ी ज़्यादा उनका हेल्थ, मेंटल हेल्थ पे इफ़ेक्ट पड़ रहा है, जिसके वजह से एनटीए को बार बार बोला भी जा रहा है कि अगर एग्ज़ाम डिले हो रहा है या फिर पोस्टपोन किया जा रहा है, जो भी सिचुएशन हो एग्ज़ाम को लेके, NEET 2021 को लेके, उसको अपडेट दिया जाए ताकि स्टूडेंट्स को कंफर्मेशन हो कि आखिर एग्ज़ाम कब होने वाला है। क्योंकि यही फर्स्ट अगस्त को कंडक्ट होने वाली थी एग्ज़ाम, लेकिन फिर से रिपोर्ट्स के मुताबिक ये भी बोला जा रहा है कि जो फर्स्ट अगस्त को जो एग्ज़ाम है उसको डिले किया जाएगा ड्यू टू कोरोना वायरस। तो ऐसे में जिस तरह से डिले हो रहा है बार बार और जिस तरह से अभी तक कंफर्मेशन नीट को लेके एनटीए नहीं दे रहा अपडेट, उसके वजह से स्टूडेंट्स और पेरेंट्स दोनों के दोनों को काफ़ी ज़्यादा ज़्यादा टेंशन हो रहा, काफ़ी ज़्यादा परेशान हो रहे हैं, क्योंकि स्पेशली फॉर चिल्ड स्पेशली फॉर वो स्टूडेंट्स जो नीट एस्पिरेंट है, नीट प्रिपेयर कर रहे हैं। क्योंकि ऑब्वियसली अगर आप कोई चीज़ एग्ज़ाम का प्रिपरेशन कर रहे हो और उसका आपको ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं है कि वो एग्ज़ाम कब होने वाला है, अगर वो कोविड की वजह से खासकर इस साल जितने भी एग्ज़ाम हुए काफ़ी ज़्यादा टेंशन भरे हैं, क्योंकि बोर्ड्स और टेंथ बोर्ड ट्वेल्थ बोर्ड ये दोनों बोर्ड्स को तो कैंसिल कर दिया गया था। रिगार्डिंग पहले टेंथ बोर्ड को तो कंफर्मेशन डिले यानी कैंसिल कर चुका था, लेकिन ट्वेल्थ को लेकर काफ़ी ज़्यादा लंबा चौड़ा काफ़ी मंथ तक उसको डिले किया जा रहा था, लेकिन फाइनली बाद में डिले होने के बाद में फाइनली लास्ट में ट्वेल्थ एग्ज़ाम को भी कैंसिल किया गया। तो ऐसे काफ़ी सारे काफ़ी मंथ के बाद काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स का जो फ्रस्ट्रेशन होता है, टेंशन होता है, काफ़ी बढ़ने के बाद बोर्ड्स ने कैंसिल किया था। लेकिन सेम सिचुएशन अभी नीट और जेई को लेके है। नीट में भी यही एक सिचुएशन चला क्योंकि बार बार डील डिले किया जा रहा है, कोई भी कंफर्मेशन अपडेट नहीं आ रहा है। तो एनटीए का रिस्पॉन्सिबिलिटी बनता है कि जो भी अपडेट है, जो भी जो भी है ऑफिशियल, अगर एग्ज़ाम कंडक्ट हो रहा है फर्स्ट अगस्त को तो उसको कंफर्मेशन दे, क्योंकि अगर एग्ज़ाम अगर फर्स्ट अगस्त को कंडक्ट हो रहा है तो अभी तक यानी जुलाई का फर्स्ट वीक तक तो रजिस्ट्रेशन डेट निकल जाना चाहिए, लेकिन अभी तक रजिस्ट्रेशन डेट का कोई भी ऑफिशियल अपडेट नहीं आया है। यहाँ तक कि रिपोर्ट्स के मुताबिक तो ये भी बोला जा रहा है कि जो एग्ज़ाम है वो फर्स्ट अगस्त को कंडक्ट नहीं होगी। तो ऑफिशियली जब तक कोई भी अपडेट नहीं आता है तो कैसे स्टूडेंट सेटिस्फाइड हैं, कैसे स्टूडेंट थोड़ा काम हो जाए। तो <clears throat> जितना ज़्यादा हो सके एनटीए को एनटीए को अपना ऑफिशियल अपडेट दे देना चाहिए कि एग्ज़ाम डिले हो रहा है तो वो एग्ज़ाम कब होने वाले हैं, और registration डेट अगर फर्स्ट अगस्त को अगर एग्ज़ाम कंडक्ट हो रही है तो registration डेट अपडेट दे देना चाहिए, जिससे कि थोड़ा स्टूडेंट्स को काम मिल जाए। NEET 2020 exam date and fears of third wave. NEET 2021 exam को लेके और third wave को लेके दोनों में काफ़ी ज़्यादा टेंशन भरे हुए, क्योंकि third wave का ज़्यादा चांसेस बोला जा रहा है। अगर सेवेंटी परसेंट लोग डब्ल्यू एच ओ के मुताबिक तो बोला गया है कि अगर सेवेंटी परसेंट लोग अगर वैक्सीनेट नहीं होते हैं तो ज़्यादा चांसेस है, ज़्यादा चांसेस होता है third wave का, जिसकी वजह से कई सारे स्टूडेंट्स और पेरेंट्स काफ़ी ज़्यादा टेंशन में हैं। On the other hand the concerns of of a possibility possible third wave in September और October is rising panic among the aspirants, experts and even students.
ये यहाँ तक कि पॉसिबल भी है third wave का सितंबर और अक्टूबर में आने का, जिसकी वजह से कई सारे NEET aspirants even even parents भी काफ़ी ज़्यादा टेंशन में है, क्योंकि फर्स्ट अगस्त को बोला गया है नीट एग्ज़ाम होगा, लेकिन जिस तरह से third wave का पॉसिबिलिटी बताया जा रहा है उसके हिसाब से सितंबर और अक्टूबर में ज़्यादा चांसेस है third wave का। तो ऐसे में जो एग्ज़ाम कैसे होगा, तो कई सारे स्टूडेंट्स काफ़ी ज़्यादा परेशान है। वो इसी क्वेश्चन के आंसर एनटीए को अपडेट दे देना चाहिए। उस एनटीए ने अभी तक कोई भी डिसीजन नहीं लिया है इस चीज़ को लेके। We also the deadly second wave and the destruction if it left in its wake. A third wave is suspected to be worse. Some are also suggesting that it would be impact kids now. If that is the case, then maybe NTA needs to conduct the exam before or before it ill after. But it must decide and share the same with students. Students opens Mr. Kaushal who teach students for the entrance test. तो इसी तरह के सारे स्टूडेंट्स <clears throat> इसी तरह के सारे स्टूडेंट्स, पेरेंट्स और टीचर्स भी ट्वीट कर रहे हैं एनटीए एनटीए को कि अगर एग्ज़ाम, अगर कोविड को लेके या यानी जो third wave का भी ज़्यादा चांसेस बोल रहा है सितंबर अक्टूबर में, तो जो भी सिचुएशन हो एनटीए को ओपनली स्टूडेंट का स्टूडेंट के साथ शेयर करना चाहिए, क्योंकि कई सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो मेंटली हेल्थ से अभी डिप्रेस है, एग्ज़ाम बार बार डिले हो रहा है, बार बार पोस्टपोन किया जा रहा है, तो कई सारे स्टूडेंट्स अभी डिप्रेस है, काफ़ी ज़्यादा मेंटली अभी टॉर्चर हो रहे हैं, तो जिसकी वजह से parents, even children, even even teachers काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब है। तो एनटीए को अपना ऑफिशियल अपडेट दे देना चाहिए कि क्योंकि अभी फर्स्ट अगस्त को कंडक्ट करने के लिए बोला गया था, लेकिन अभी third wave का ज़्यादा चांसेस देखा जा रहा था, जिसकी वजह से जो registration date है फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई में निकलने वाला था, वो अभी फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई में नहीं आ रहा है। तो ऐसे में कई सारे स्टूडेंट्स, पेरेंट्स और टीचर्स भी काफ़ी ज़्यादा अभी टेंशन में हैं, क्योंकि कई सारे स्टूडेंट्स जो हैं मेंटली अभी डिस्टर्ब है, मेंटली अभी डिप्रेस में चले जा रहे हैं। तो ऐसे में एनटीए को ऑफिशियली अपडेट दे देना चाहिए, लेकिन अभी तक ऑफिशियली अपडेट नहीं आया है। तो कई सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो बार बार ट्वीट कर रहे हैं, ट्वीट करना ज़रूरी भी है, जिससे एनटीए को थोड़ा आ, कोई भी ऑफिशियल हो, अगर वो एग्ज़ाम कंडक्ट नहीं कर रहे हैं, कैसा सिचुएशन, तो वो अपडेट दे देना चाहिए। तो आज के लिए बस इतना ही। जो भी इन्फॉर्मेशन था NEET 2021 को लेके, एग्ज़ाम registration date को लेके और third wave और NEET 2021 में क्या इम्पैक्ट बढ़ रहा है, वैक्सीनेट को लेके एग्ज़ाम होगा या नहीं होगा, कब तक डिले हो रहा है, वो सब आज हम लोग देख चुके हैं क्या है ये ऑफिशियल अपडेट है। तो देखते हैं एग्ज़ाम को लेके registration date क्या एग्ज़ाम फर्स्ट अगस्त को कंडक्ट होगी या नहीं होगी, क्योंकि रिपोर्ट्स के मुताबिक तो नहीं होगी, क्योंकि third wave का चांसेस सितंबर अक्टूबर में देखा जा रहा है। तो ऑफिशियल अपडेट एनटीए जब भी देगी मैं आपको अपडेट दे दूँगी। तो आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करती हूँ कि ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहा है, क्योंकि कई सारे स्टूडेंट्स अभी काफ़ी ज़्यादा प्रेशर में हैं, तो उनको ऑफिशियल अपडेट जानना बेहद ज़रूरी है कि क्या हो रहा है NEET 2020 का 2021 को लेके।
तो उम्मीद करती हूँ कि ये आप लोगों का जो हेल्थ वो अच्छे अच्छा ही होगा, क्योंकि थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है क्योंकि कोई कंफर्मेशन अभी तक नहीं मिल रहा एग्ज़ाम को लेके। बट कोई बात नहीं, आप अपना जो प्रिपरेशन है उसको आप कंटिन्यू रखिए, क्योंकि क्योंकि अभी सिचुएशन है कोरोना का वैसे ही है, तो ज़ाहिर सी बात है कि आप अपने आप को संभालिए, अपना जो स्टडीज़ को अच्छे से कंटिन्यू रखिए, ज़्यादा अपना हेल्थ का ख्याल रखिएगा, ज़्यादा पैनिक नहीं होना, ज़्यादा डिप्रेशन में नहीं जाना है। तो मिलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट अपडेट पे, नेक्स्ट वीडियो पे। जो भी ऑफिशियल अपडेट होगा NEET 2021 को लेके वो मैं अपडेट आपको देती रहूँगी। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा। और हाँ, उम्मीद करती हूँ कि जो भी न्यू है हमारे इस चैनल पे, प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, जिससे कि आपको ऑफिशियल अपडेट NEET 2021 और जेई से रिलेटेड आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा, अपना हेल्थ सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है हेल्थ, अपना हेल्थ का अच्छे से ख्याल रखिएगा।